दोस्तों, reliance power की बात तो स्टॉक के अंदर आज कुछ गिरावट देखने को मिली है, लेकिन इस गिरावट के बावजूद जो सबसे बड़ी गुड न्यूज है कि बड़े फंड हाउस ने जम के खरीदारी की reliance power में, और एक भी डील बड़े फंड हाउस की तरफ से बिकवाली की नहीं। ये इशारा करिए कि reliance power में बहुत जल्द ज़बरदस्त तेजी आ सकती है। इसके अलावा गवर्नमेंट की तरफ से जो एक बड़ा फैसला किया गया है वो बहुत ही ज़बरदस्त राहत देने वाला है reliance power को। reliance power जो अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप की एक कंपनी इकलौती है जिसको वो लेके आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि उनके पास फिलहाल कोई दूसरी कंपनी नहीं बची। एक एक करके सारी कंपनियां उनकी नीलाम हो चुकी है, डूब चुकी है। अब अनिल धीरूभाई अंबानी इस कंपनी को तो वो आगे बढ़ाएंगे और इसीलिए उन्होंने अपने गिरवी शेयरों को भी छुड़ाए, अपनी शेयर होल्डिंग पैटर्न में अपनी होल्डिंग को भी बढ़ा रहे। ये सारी बातें साबित करिए कि ये कंपनी आने वाले इसमें फिर से एक बड़ा रिटर्न आपको दे सकती है, यानी अपनी पुरानी हाई यानी 300 के टारगेट को ये टच करने की संभावना बन सकती है। तो इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सबसे जो बड़ी बात है, कंपनी फॉसिल फ्यूल्स और नॉन फॉसिल फ्यूल्स दोनों में ही काम करती है, यानी कंपनी का जो परंपरागत ऊर्जा का जो बिजनेस है, यानी थर्मल और कोल बेस्ड पावर प्लांट का भी कामकाज है, साथ में कंपनी विंड और सोलर के प्रोजेक्ट भी कर रही है। तो यहाँ पे क्या इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर एक बार प्रॉफिट बुक करके निकल जाए। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले बाजार की बात तो आज B S E Sensex 66,023 के स्तर पे क्लोजिंग दी, जहाँ पे 92 पॉइंट की तेजी थी, यानी 0.14% अप पर क्लोजिंग दिया बाजार ने। तो बाजार ने फिर से 66,000 के स्तर को छुआ है, लेकिन बाजार के लिए जो अभी इस समय जो सबसे बड़ी क्रिटिकल कंडीशन है वो यह है कि एफआई लगातार बिकवाली कर रहे और जब तक एफआई बाजार में बिकवाल बने रहेंगे बाजार में बड़ी तेजी तो फिलहाल नहीं बन सकती। आज एफआई ने 8,111 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन सामने 8,418 करोड़ की बिकवाली कर दी। तो उन्होंने आज 306 करोड़ का अपना माल बेचा है और इस महीने में उन्होंने करीब 7,982 करोड़ की बिकवाली कर दी है। वैसे 15 और 16 नवंबर को उन्होंने दो दिन खरीदारी की थी, लग रहा था कि वो बाजार में फिर से लौट के आए। इसके बाद 17 नवंबर से वो लगातार बिकवाल बने हुए और देख सकते हो कि अमाउंट आज थोड़ी सी कम है पिछले तीन दिन के मुकाबले, ये थोड़ी सी राहत जरूर है। दूसरी तरफ डीआई बाजार को संभालने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। आज डीआई ने 6,749 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट किया, सामने 6,028 करोड़ की बिकवाली की, तो उनकी खरीदारी 721 करोड़ के आसपास है। बिल्कुल कल जितनी ही खरीदारी, कल भी उन्होंने 721 करोड़ की ही खरीदारी की थी और इस महीने में उन्होंने 9,222 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट कर लिया है। तो ये बाजार के लिए सबसे बड़ी राहत है कि हमारे बड़े फंड हाउस पिछले दो तीन महीनों से लगातार बाजार को संभाल रहे हैं।
reliance power की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत 21.40 पर हुई। शुरुआत बिल्कुल पॉजिटिव हुई क्योंकि क्लोजिंग थी कल की 21.35 के आसपास। इंट्राडे में 21.45 का हाई बना, लेकिन जो लो है वो 20.70 का। स्टॉक काफ़ी नीचे गया 20 के स्तर के आसपास, लेकिन बड़े फंड हाउस की खरीदारी के दम पे फिर से स्टॉक में एक अच्छी तेजी देखने को मिली और क्लोजिंग 21.10 के आसपास, यानी इक्कीस के स्तर को इसने फिर से छुआ। गिरावट रही जरूर 1.17% की, लेकिन ये समझ सकते हो कि निचले लेवल से इसमें रिकवरी भी देखने को मिली है। वैसे ये स्टॉक वन रुपीज़ के आसपास था कोरोना काल में, बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया। आप समझ ही सकते हो कि आपका जो इन्वेस्टमेंट, अगर आपने वन लाख रुपीज़ के आसपास निवेश किया होगा तो इस समय आपका इन्वेस्टमेंट 21 लाख रुपीज़ का हो चुका है, एक लाख का 21 लाख। तो बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, लेकिन 25 की हाई भी है जो इसको अभी तक इसने छुआ नहीं है। पिछले एक साल में जिसने भी निवेश किया उसको 38% का पॉजिटिव रिटर्न मिला है। 16 के आसपास स्टॉक था साल भर पहले। बात करें अगर सिक्स मंथ की तो इसने 12% का पॉजिटिव रिटर्न दिया, 62% का शानदार रिटर्न, ट्वेल्व रुपीज़ के आसपास प्राइस थी। अगर बात करें वन मंथ की तो 26% का पॉजिटिव रिटर्न दिया स्टॉक ने, क्योंकि 16 के आसपास स्टॉक था महीने भर पहले, काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया। लेकिन पिछले पाँच दिनों में सेवन परसेंट की गिरावट भी हुई है ऊपर के लेवल से। अब इसकी प्रदर्शन को देखें तो 16 नवंबर को स्टॉक 22.65 के आसपास था, जहाँ पे 1.6% की तेजी बनी। 17 नवंबर को स्टॉक की क्लोजिंग 22.85 के आसपास, जहाँ पे 0.9% यानी 1% के आसपास की तेजी बनी। लेकिन 20 नवंबर को स्टॉक 22.10 के आसपास आया, जहाँ पे 3.3% की गिरावट हुई। फिर 21 नवंबर की बात करें तो 21.35 के आसपास स्टॉक आ गया, 3.4% की गिरावट हुई। और 22 नवंबर को 20.90 के आसपास, जहाँ पे 2.1% की गिरावट। तो आप देख ही सकते हो कि पिछले दो तीन ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे 10-12% की गिरावट लगभग हो चुकी है और अब ये यहाँ से फिर से बाउंस बैक की संभावना बनेगी क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग इसमें लगभग आ चुकी है। पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में reliance power आज नंबर तीन पे था और देख सकते हो कि भारी वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है। अब इसके बीच में हमारे पावर मिनिस्टर आर के सिंह की तरफ से एक बड़ा बयान निकल कर आया। आर के सिंह ने जो सबसे जो बड़ी बात है कि इस समय उनका कहना है कि कोल बेस्ड पावर प्लांट को हमें प्रमोट करना होगा, यानी थर्मल पावर प्लांट की वरीयता अभी भी बनी रहेगी। तो जैसे कि company already coal based thermal power plant पे काम करती है, इसके काफ़ी ज़्यादा कोल बेस्ड पावर प्लांट है। और सरकार का कहना है कि भले ही इस समय सरकार बहुत तेज़ी से ग्रीन एनर्जी को प्रमोट कर रही हो, ग्रीन एनर्जी चाहती है सरकार की आने वाले समय पूरी तरह से ग्रीन एनर्जी पर ही हम निर्भर रहो, उसी के माध्यम से हमारी ऊर्जा का इस्तेमाल हो सारा, लेकिन अभी भी उसमें लिमिटेशन है, चाहे सोलर एनर्जी हो या विंड एनर्जी हो। सोलर एनर्जी बिना आप देखो उजाले के उसमें बिजली नहीं बन पाएगी, अंधेरा हो गया तो बिजली बंद हो जाती है, और विंड एनर्जी में हवा के बिना कोई बिजली नहीं बन पाएगी। ऐसे में एक ही मुख्य जरिया वो है कोल बेस्ड पावर प्लांट। और ऐसे में सरकार चाहती है कि इंडिया के जो बड़े-बड़े निवेशक है, जो कॉरपोरेट हाउस है, वो निवेश करे और कोल बेस्ड पावर प्लांट में, यानी सरकार चाहती है कि कोल बेस्ड पावर प्लांट में और भी इन्वेस्टमेंट आए। फिलहाल अदानी ग्रुप की तरफ से इसमें निवेश किया जा रहा है, जे एस डब्ल्यू एनर्जी की तरफ से भी निवेश हो रहा है कुछ, लेकिन सरकार इसको और तेज़ी से आगे बढ़ाना चाहती है। अब सबसे जो बड़ी बात है कि 2030 तक कोल बेस्ड पावर प्लांट के माध्यम से जो देखें तो जो कैपेसिटी की जो है इस समय 30 गीगावाट की और एडिशनल कैपेसिटी की जरूरत पड़ेगी बिजली की। जिस तरह से अब देश की जो इकोनॉमी की जो ग्रोथ है वो पटरी पे आ चुकी है, उसको आगे बढ़ाना है। तो देख सकते हो कि प्राइवेट प्लेयर अगर इसमें हिस्सा लेंगे तभी देश की इकोनॉमी आगे बढ़ पाएगी और उसके लिए बिजली के उत्पादन की क्षमता को बढ़ाना होगा, क्योंकि कंजम्पशन बढ़ेगा और उसको पूरा करने के लिए कोल बेस्ड पावर प्लांट को अभी भी प्रमोट करना होगा। सरकार बिल्कुल अपना नजरिया क्लियर कर चुकी है कि आने वाले 2030 तक भले ही 500 गीगावाट की कैपेसिटी पाएंगे ग्रीन एनर्जी के माध्यम से, लेकिन आने वाले समय में थर्मल बेस्ड पावर प्लांट की कैपेसिटी को भी बढ़ाया जाएगा। ये बहुत अच्छी खबर है। ऐसे में आप समझ सकते हो कि इसके दोनों ही हाथ में लड्डू है, क्योंकि ये दोनों सेक्टर में कंपनी काम कर रही है। तो देख सकते हो कि सरकार की तरफ से ये जो बातें निकल के आ रही है, इशारा करिए कि आने वाले समय जिस तरह से इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन बढ़ेगा, इस सेक्टर की कंपनियों को बहुत सारा फायदा होगा और रिलायंस पावर आने वाले समय एक बड़ा मल्टीबैगर रिटर्न आपको दे सकती है। सबसे जो बड़ी बात है कि यहाँ पे पावर मिनिस्टर की तरफ से कहा गया है कि 2030 तक जो डिमांड है वो 335 गीगावाट की हो जाएगी, जबकि इस समय जो प्रेजेंट में 240 गीगावाट की ही कैपेसिटी हमारे हिंदुस्तान की है। उस हिसाब से इस कैपेसिटी को और बढ़ाना होगा और ऐसे में आने वाले समय में सरकार की तरफ से बहुत सारी संभावना बनी हुई है। फिलहाल 58 गीगावाट की जो thermal based coal based power plant capacity है वो पाइपलाइन में है, अंडर कंस्ट्रक्शन है। अब सरकार का कहना है कि सरकारी सेक्टर को पूरा प्रमोट भी कर रही है। सरकार की तरफ से power finance corporation of REC limited जो फाइनेंस कंपनी है वो फाइनेंस भी प्रोवाइड कर रही है ताकि इस सेक्टर में और निवेश आए। तो एक तरह से देखें तो सरकार ने ये को बिल्कुल अपनी तरफ से क्लियर कर दिया है कि अगर कंपनियां अपनी कैपेसिटी बढ़ाना चाहती है तो आप सरकार उनको फाइनेंस प्रोवाइड करेगी। ऐसे में रिलायंस पावर भी अपनी कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं, ये बहुत अच्छी बात है और ऐसे में एक पॉजिटिव माहौल बनेगा। अब चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ जिसकी तरफ से आज पॉजिटिव माहौल बना। तो सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट पर ट्वेंटी वन की प्राइस से ten lakh twenty two thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी हुई। फिर नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर ट्वेंटी वन पॉइंट वन जीरो की प्राइस से इलेवन लाख ट्वेल्व थाउजेंड शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। उसके बाद नौ बजकर बयालीस मिनट पर ट्वेंटी वन पॉइंट थ्री जीरो की प्राइस से fifteen lakh seventy seven thousand शेयरों की एक शानदार खरीदारी हुई। उसके बाद नौ बजकर इक्यावन मिनट पर ट्वेंटी वन पॉइंट फोर जीरो की प्राइस से इलेवन लाख नाइन थाउजेंड शेयरों की एक खरीदारी और हुई। उसके बाद एक बजकर चालीस मिनट पर ट्वेंटी पॉइंट नाइन जीरो की प्राइस से ट्वेल्व लाख फोर्टी थाउजेंड शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। उसके बाद तीन बजकर उन्नीस मिनट पर बाजार क्लोज होने के समय ट्वेंटी पॉइंट नाइन फाइव की प्राइस से fifteen lakh sixty four thousand शेयरों की एक बम्पर खरीदारी हुई। तो फिर तीन बजकर बीस मिनट पर ट्वेंटी वन पॉइंट जीरो फाइव की प्राइस से थर्टीन लाख सेवेंटी थाउजेंड शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। उसके बाद तीन बजकर सत्ताईस मिनट पर बिल्कुल बाजार क्लोज होने के समय ट्वेंटी पॉइंट नाइन फाइव की प्राइस से थर्टीन लाख फोर्टी थाउजेंड शेयरों की एक शानदार खरीदारी और हुई। तो ये क्लियरली आप समझ ही सकते हो कि आज एक भी डील बड़े फंड हाउस की तरफ से बिकवाली की नहीं है, सारी की सारी खरीदारी है, जो इशारा करिए कि रिलायंस पावर में फिर से एक शानदार तेजी बन सकती है और इस लेवल पे काफ़ी अच्छी खरीदारी हो रही है, यानी स्टॉक आने वाले समय बड़ी तेजी से आगे बढ़ने को तैयार है। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर यहाँ पे इस समय निवेश कर सकते हैं। आने वाले समय रिलायंस पावर आपको एक अच्छा रिटर्न दे सकता है, क्योंकि अब प्रमोटर अपनी होल्डिंग को बढ़ाने की तरफ कोशिश कर रहे हैं, साथ में अपने गिरवी शेयरों को छुड़ा लिया गया है। तो ये सारी बातें साबित करी है कि इस सेक्टर में सरकार के रहमो करम के दम पे ये स्टॉक कमाल कर सकता है और एक बड़ा मल्टीबैगर बन सकता है। तो दाव इस समय आपको लगाना चाहिए लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जो कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.